नमस्कार, आज हम संस्कृत के शब्द रूपों के बारे में चर्चा करेंगे। इस विषय में आगे बढ़ने से पहले हम संस्कृत के शब्द रूपों से संबंधित विभक्तियों का अध्ययन करेंगे। इन विभक्तियों में प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी विभक्ति के साथ संबोधनम को भी सम्मिलित किया जाता है। ध्यान दें कि संबोधन का प्रयोग केवल संज्ञा के शब्दों के साथ ही किया जाता है, जैसे हे बालक, हे राम, हे देव इत्यादि। सर्वनाम के शब्दों के साथ जैसे मैं, तुम, वह इत्यादि शब्दों के साथ संबोधन का प्रयोग नहीं किया जाता। शब्द रूप से संबंधित विभक्तियों का अध्ययन करने के बाद हम कारक शब्दों का अध्ययन भी करेंगे। शब्द रूपों की प्रत्येक विभक्ति के साथ कोई ना कोई कारक का भाव जुड़ा होता है, जैसे प्रथमा विभक्ति, इसके साथ कर्ता कारक का भाव जुड़ा होता है। इसी प्रकार द्वितीया विभक्ति में कर्म कारक, तृतीया विभक्ति में करण कारक, चतुर्थी विभक्ति के साथ संप्रदान कारक और पंचमी विभक्ति के साथ अपादान कारक का भाव जुड़ा होता है। इसी श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए षष्ठी विभक्ति के साथ संबंध कारक का बोध होता है, सप्तमी विभक्ति के साथ अधिकरण कारक और संबोधन के साथ संबोधन कारक का भाव जुड़ा होता है। इसके पश्चात हम कारक शब्दों के साथ जुड़े कारक चिन्हों का भी अध्ययन करेंगे, जैसे कर्ता के साथ जुड़ा हुआ कारक चिन्ह है ने, जैसे कि बालक ने। इसी प्रकार कर्म कारक, कर्म कारक का चिन्ह है को, जैसे कि बालक को। इसी प्रकार करण कारक, इसका चिन्ह होगा के द्वारा, जैसे बालक के द्वारा। इसी प्रकार संप्रदान कारक, इसका चिन्ह है के लिए, जैसे बालक के लिए। अपादान कारक का चिन्ह है से, जिसमें अलग होने का भाव प्रकट होता हो, जैसे बालक से पुस्तक लेकर आओ, इसमें बालक से पुस्तक अलग हो रही है, इसलिए इसमें अपादान का भाव उत्पन्न होगा। आगे बढ़ते हैं संबंध कारक, इसका चिन्ह है का, के, की, जैसे बालक का घर या बालक की पुस्तक। अधिकरण कारक, इसका चिन्ह है में या पर, जैसे तालाब में मछलियां हैं, पेड़ों पर बंदर हैं इत्यादि। और अंतिम कारक संबोधन, जैसे हे बालक, हे राम, हे देव इत्यादि। विभक्ति और कारक को सरल रूप में समझने के लिए कारक के इन चिन्हों को हम विभक्ति के साथ व्यवस्थित कर देते हैं।
जैसा कि हम सभी जानते हैं, संस्कृत में तीन प्रकार के वचन पाए जाते हैं। एक वचन जिसमें एक व्यक्ति या एक वस्तु का बोध हो, द्विवचन जिसमें दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं का बोध हो, और बहुवचन जिसमें अनेक वस्तुओं या अनेक व्यक्तियों का बोध हो। शब्द रूपों के अंतर्गत सभी विभक्तियों और वचनों का प्रयोग करते हुए यहाँ हम उदाहरण के रूप में अकारांत के शब्द रूप बालक का प्रयोग कर रहे हैं। बालक की प्रथमा विभक्ति है बालकः, बालकौ, बालकः। इसमें बालकः शब्द एक वचन के नीचे आया हुआ है, जो कि प्रथमा विभक्ति के साथ जुड़ा हुआ है। और हम सभी जानते हैं कि प्रथमा विभक्ति के साथ कर्ता कारक का भाव ने जुड़ा होता है। इस प्रकार बालकः का अर्थ हुआ एक बालक ने। इसी प्रकार द्विवचन के नीचे आए हुए बालकौ, इसका अर्थ हुआ दो बालकों ने, और बहुवचन के नीचे आए हुए शब्द बालकः, इसका अर्थ हुआ सभी बालकों ने। अब द्वितीय विभक्ति की ओर बढ़ेंगे। द्वितीय विभक्ति में बालक के शब्द रूप होंगे बालकम, बालकौ, बालकान। इसमें बालकम जो एक वचन के साथ जुड़ा हुआ है, इसका अर्थ होगा एक बालक को, क्योंकि द्वितीय विभक्ति के साथ कर्म कारक का भाव को जुड़ा हुआ है। द्विवचन के बालकों का अर्थ होगा दो बालकों को, और बहुवचन के शब्द बालकान का अर्थ होगा सभी बालकों को। तृतीय विभक्ति जिसके साथ करण कारक का भाव के द्वारा जुड़ा हुआ है, इसमें बालक के रूप होंगे बालकेन, बालकाभ्याम, बालकै। यहाँ बालकेन का अर्थ है एक बालक के द्वारा, जो कि एक वचन का शब्द है। इसी प्रकार बालकाभ्याम अर्थात द्विवचन के शब्द का अर्थ होगा दो बालकों के द्वारा, और बहुवचन के बालकई शब्द का अर्थ होगा सभी बालकों के द्वारा। संप्रदान कारक से जुड़ी हुई चतुर्थी विभक्ति जिसका भाव उत्पन्न होता है के लिए, इसके रूप होंगे बालकाय अर्थात एक बालक के लिए, बालकाभ्याम अर्थात दो बालकों के लिए, क्योंकि ये द्विवचन का शब्द है, और बालकेभ्यः अर्थात सभी बालकों के लिए। इसी प्रकार पंचमी विभक्ति जो कि अपादान कारक के साथ जुड़ी होती है, जिसके अंतर्गत अलग होने का भाव उत्पन्न होता है। इसमें बालक के रूप बनेंगे बालकात, बालकाभ्याम, बालकेभ्यः। यहाँ एक वचन के शब्द बालकात का अर्थ होगा एक बालक से, द्विवचन के बालकाभ्याम का अर्थ होगा दो बालकों से और बहुवचन के बालकेभ्यः इसका अर्थ होगा सभी बालकों से। षष्ठी विभक्ति की ओर बढ़ेंगे। इसके भाव हैं का, के, की। इसमें बालक के रूप बनेंगे बालकस्य अर्थात एक बालक का। द्विवचन में बालकयोः अर्थात दो बालकों का और बहुवचन बालका नाम अर्थात सभी बालकों का। षष्ठी विभक्ति के बाद सप्तमी विभक्ति, जो कि अधिकरण कारक के साथ जुड़ी हुई है और जिसका भाव उत्पन्न होता है में या पर। इसमें बालक का एक वचन होगा बालके अर्थात एक बालक में। द्विवचन में बालकयोः अर्थात दो बालकों में और बहुवचन का शब्द होगा बालकेषु, इसका अर्थ है सभी बालकों में। संबोधन अर्थात किसी व्यक्ति को पुकारने का भाव, जैसे एक वचन में हे बालक अर्थात एक बालक को पुकारने का भाव। इसी प्रकार द्विवचन में हे बालकौ अर्थात दो बालकों को पुकारने का भाव और बहुवचन में हे बालकः अर्थात अनेक बालकों को या सभी बालकों को पुकारने का भाव यहाँ उत्पन्न होता है। जैसा कि हमने समझा, प्रत्येक विभक्ति किसी न किसी कारक के साथ जुड़ी होती है। विभक्ति और कारकों की ये व्यवस्था लगभग सभी प्रकार के शब्द रूपों में प्रयोग की जा सकती है। इसका प्रयोग करके आप किसी भी शब्द रूप को आसानी से समझ सकते हैं। तो ये था संस्कृत के शब्द रूपों को समझने का सरल और आधारभूत तरीका। आशा है आपको ये शब्द रूप अच्छे से समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।